हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्न होंगे। मैं आपकी लाली मैडम स्वागत करती हूँ Magnet Brains के हिंदी मीडियम चैनल पर, और साथ ही साथ प्रेयर्स भी करती हूँ, प्रार्थनाएं भी करती हूँ कि मेरे बच्चे जहां भी होंगे स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और प्रसन्न होंगे। यस, आज मैं लेकर आई हूँ आपके सामने पाठ 14 एक कहानी यह भी के एमसीक्यूज अर्थात बहुविकल्पीय प्रश्न। Previous Video में आपने देखा एनसीईआरटी सॉल्यूशंस अर्थात पाठ्य पुस्तक के पीछे प्रश्न अभ्यास जो दिया रहता है उसका हमने चर्चा की। साथ ही साथ हमने कहानी से संबंधित बहुत सारे पहलुओं पर भी चर्चा की। मन्नू भंडारी जी के जीवन से संबंधित जो भी प्रश्न थे उनको ना केवल हमने देखा, पढ़ा या सुना, बल्कि उनको रियलाइज भी किया, उनको आत्मसात करने का भी प्रयास किया। किया ना, क्योंकि जहां जहां हमें कुछ अच्छी बातें मिलती हैं, जहां जहां हमें कुछ सुंदर सी गुण या अच्छी बातें या महकते हुए पुष्प की खुशबू, तो हम उस ओर खींचे चले जाते हैं ना। ठीक वैसा ही जहां हमें गुण मिले, अच्छी बातें मिले, तो हमें उन्हें ग्रहण भी कर लेना चाहिए। आइए चलते हैं एक कहानी यह भी, एक कहानी मन्नू जी की, और उसी के हैं आज एमसीक्यूज अर्थात बहुविकल्पीय प्रश्न। आशा करती हूं आप पूर्ण रूप से अपनी सहभागिता दिखाएंगे और उत्तर देने में सबसे पहले मैं दूंगा, मैं दूंगा, yes, be the first. Okay, आइए प्लीज। हाँ, पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। आक्रांत का क्या अर्थ है? आक्रांत क्या अर्थ होता है? घमंडी, कष्टग्रस्त, खंडहर या दबदबा। आक्रांत, आक्रांत घमंडी होता है क्या? कष्टग्रस्त होता है या फिर खंडहर होता है या दबदबा टाइप होता है? क्या लग रहा है आपको? खंडहर लग रहा है क्या? <laughs> नहीं, ओके। घमंडी लग रहा है? चेक करते हैं क्या सही है। कष्टग्रस्त मतलब कष्टों से ऐसा आक्रांत सा माहौल, ऐसा माहौल जो कष्टदायी हो। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते। वर्चस्व का क्या अर्थ होता है? अपना वर्चस्व हमें स्थापित करना चाहिए, अपना वर्चस्व बनाने के लिए नित्य हमें मेहनत करनी चाहिए। फिर आ गया घमंडी, कष्टग्रस्त, खंडहर या दबदबा। यहां क्या लगता है आपको? दबदबा? <laughs> अरे वाह, बहुत सही। देखते हैं, पहले चेक कर लेते हैं। राइट। कॉलेज की प्रिंसिपल किससे परेशान थी? शिक्षिकाओं से, लेखिका से, लोगों से या सभी छात्रों से?
लेखिका से? Okay, let me check. Very good, well done. अगला प्रश्न, लेखिका के पिता राजनीति के साथ साथ और किन कार्यों से जुड़े हुए थे? राजनीति से तो जुड़े हुए थे, लेकिन राजनीति के साथ साथ और कौन से ऐसे कार्य थे जिनसे लेखिका के पिता जुड़े थे? शैक्षणिक, समाज सुधार, लेखन, इनमें से कोई नहीं। बताइए। शैक्षणिक, समाज सुधार, लेखन, क्या लग रहा है आपको? समाज सुधार, शैक्षणिक। Let me check. समाज सुधार, क्योंकि साफ साफ लिखा था ना, हमने देखा था कि वो समाज सुधार के रूप में आ, अपने बहुत सारे कार्य करते रहते थे। साथ ही साथ घर जो कुछ बच्चों को बुला लिया करते थे और मुफ्त में शिक्षा भी दिया करते थे। साथ ही साथ उनकी ये आकांक्षा थी कि समाज में कुछ अच्छा हो, मतलब समाज सुधार से वो जुड़े हुए थे, इसलिए उनके घर में गोष्ठियां अर्थात मीटिंग्स भी होती रहती थी, लोगों का आना जाना भी बना रहता था। ठीक है, अगला प्रश्न, लेखिका के पिता ने उनका रौब देखकर क्या अनुभव किया? चिंता, प्रसन्नता, गर्व या क्रोध? जब प्रिंसिपल का लेटर लेखिका के पिता को मिला और वे कॉलेज गए और वहां प्रिंसिपल ने तरह तरह की बातें बताई कि आपकी बेटी ऐसी है तो आपकी बेटी के कारण मुझे कॉलेज चलाना मुश्किल हो गया है, इसकी एक आवाज पर कॉलेज खाली हो जाता है। तो जब इस तरह की बातें उन्होंने सुनी तो कैसा लगा उनको? लेखिका के बारे में, लेखिका का रौब देखकर, उनकी बातें सुनकर पिताजी को क्या महसूस हुआ था? चिंता हो गई थी उनको, प्रसन्नता हुई थी उनको, गर्व हुआ था या क्रोध आया था? गर्व हुआ था। देखते हैं। बहुत सही बेटा, हमेशा फिर वही बात कि हमारे माता पिता हमसे भी अधिक प्रसन्न होते हैं जब हम कोई अच्छा कार्य करते हैं। ठीक है, आते हैं बेटा अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। सुशीला शादी करके कहां चली गई थी? सुशीला की शादी कहां हुई थी? लेखिका की बड़ी बहन की शादी मुंबई, दिल्ली, कोलकाता या केरला? दिल्ली। देखते हैं, कोलकाता। कोलकाता गई थी वो। ठीक है, चित्रलेखा किसने लिखा है? चित्रलेखा जैनेन्द्र, अज्ञेय, यशपाल या भगवती चरण वर्मा, किसने लिखा है बताइए? चित्रलेखा उपन्यास है, कहानी है, ग्रंथ है, जो भी है, है तो रचना किसने लिखा है? जैनेन्द्र जी, अज्ञेय जी, यशपाल जी या भगवती चरण वर्मा जी? आइए चेक करते हैं। याद रखिएगा भगवती चरण वर्मा, याद रखिएगा चित्रलेखा भगवती चरण वर्मा की रचना है।
शेखर शेखर एक जीवनी किसका उपन्यास है? यहाँ पर उपन्यास को भी आइडेंटिफाई किया है कि शेखर एक जीवनी किसका उपन्यास है। जैनेन्द्र जी का, अज्ञेय जी का, यशपाल जी का या भगवती चरण वर्मा जी का? बताइए, कोई आइडिया नहीं? चेक कर लेते हैं। ओके, देखिएगा ध्यान से। अज्ञेय जी, शेखर एक जीवनी, शेखर एक जीवनी, जीवनी ये उपन्यास का नाम है, कोई जीवनी नहीं है, कोई जीवन गाथा नहीं है, कोई जीवन परिचय नहीं है। और ये लिखा किसने है? अज्ञेय जी ने। आपकी कृतिका में भी एक अज्ञेय जी का चैप्टर है, आ, मैं क्यों लिखता हूं, ठीक है, हम पढ़ेंगे। अगला है, लेखिका के परिवार में लड़की के विवाह के लिए अनिवार्य योग्यता क्या थी? उम्र में 18 साल, उम्र में 16 साल, शिक्षा में मैट्रिक, दोनों ख और गा। हमने इसकी चर्चा की थी प्रश्न अभ्यास में, याद हो तो, कि लेखिका की बहन की शादी तो हो गई थी इस वर्ष में, इतने वर्ष में, लेखिका लेकिन कुछ आगे करना चाहती थी, याद आया? उम्र में 16 साल, शिक्षा में मैट्रिक, तो घ आपको लग रहा है, आइए चेक करते हैं। बहुत सही, बहुत सही, ऊर्जावान बने रहिए, एक्टिव बने रहिए, सुप्त अवस्था में नहीं जाना है, एक्टिव मोड में रहना है। जितने अधिक हम एक्टिव रहते हैं उतने अधिक अच्छे से सुन पाते हैं, समझ पाते हैं। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। लेखिका के कुल कितने भाई बहन थे? दस, दो, पांच, तीन। कितने भाई बहन थे लेखिका? पांच। बहुत सही। लेखिका के व्यक्तित्व को बनाने बिगाड़ने में किसका योगदान रहा है? उनकी मां का, उनकी प्रिंसिपल का, उनके पिता का और इनमें से किसी का नहीं। दो मुख्य व्यक्तियों की चर्चा की थी हमने प्रश्न अभ्यास में, उनमें से एक शायद यहाँ है, यदि वो है तो फिर उन्हीं का आएगा, अर्थात किसका आएगा? पिता का। चेक कर लेते हैं पहले। बहुत सही जवाब, सही अनुमान है आपका। लेखिका के पिता ने उसके व्यक्तित्व पर कब ध्यान देना शुरू किया? जब लेखिका के भाई बहन घर से चले गए, जब आ, वह बड़ी हो गई, जब उनकी शादी हो गई, या जब वह क्रांतिकारी बन गई थी? कब कब उनके, मतलब लेखिका के जो पिताजी थे वो उन पर ध्यान नहीं देते थे, लेकिन कब उन्होंने ध्यान देना शुरू किया? जब, ओके, का लग रहा है, का लग रहा है नहीं है, ओके बेटा जरा चेक करने दीजिए मुझे। बहुत सही जवाब, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम। लेखिका की माता का व्यक्तित्व कैसा था? उनकी मां कैसी थी? कोमल और संवेदनशील, क्रोधी, अहमवादी, धैर्यवान और सहनशील। कई बार इस बात का जिक्र हुआ था जब हमने पाठ पढ़ा था तब भी, प्रश्न अभ्यास किए थे तब भी, और अब फिर आ गया है कि उनका स्वभाव कैसा था। क्यों उनकी मां उनकी आदर्श नहीं बन पाई थी? क्योंकि क्या थी वो? आवश्यकता से अधिक यस, धैर्यवान और सहनशील। आवश्यकता से अधिक धैर्यवान और सहनशील होना भी अच्छी बात नहीं है। बिल्कुल हमें विनम्र होना चाहिए, बिल्कुल हमें धैर्यवान होना चाहिए, लेकिन अति तो किसी किसी भी बात की अच्छी नहीं होती। आपने सुना है वो? यस, अति का भला ना बोलना, अति की भली ना चुप, चुप रहना, है ना। और अति का भला ना बरसना, अति की भली ना धूप। ना तो अधिक बोलना अच्छा होता है, ना ही अधिक चुप होना अच्छा रहता है, ना ही अधिक बरसात अच्छी होती है क्योंकि बाढ़ आ जाती है, और ना ही धूप अर्थात गर्मी, नहीं तो सूखा भी पड़ जाता है। हर चीज में बैलेंस बनाकर रखना चाहिए। जहां कहीं हो तब हमारी अपनी बातों को, अपने विचारों को व्यक्त किया जाए, अन्यथा सब लोग समझते हैं कि ये तो व्यर्थ की बातें ही करते हैं। तो बात वहीं करनी चाहिए जहां उसका मूल्य हो, जहां उसकी वैल्यू हो, नहीं तो कोई बात की वैल्यू नहीं होती है। तो क्या लगता है आपको? घा is right answer. Okay बेटा, आइए देखते हैं। बहुत सही जवाब, वेरी गुड। अगला प्रश्न, मन्नू भंडारी मूलतः एक कवयित्री थी, निबंधकार थी, कहानीकार थी या अभिनेत्री थी? क्या थी वो? कहानीकार। ओके, चेक करते हैं। वेरी गुड, आपने सही जवाब दिया। मन्नू भंडारी की मां कितना पढ़ी लिखी थी? छठवीं तक, दसवीं तक, बारहवीं तक या अनपढ़? बिल्कुल साफ साफ शब्दों में चैप्टर में लिखा है कि उनकी मां क्या थी? अनपढ़। ओके, अशिक्षित थी। अगला प्रश्न है, लेखिका ने अपना रंग कैसा बताया है? गोरा, एकदम चांदनी की तरह गोरा, चांदनी रात की तरह, या अंधेरे की तरह काला, या फिर गेहुआ वीटिश, या फिर इनमें से कोई नहीं। कैसा रंग बताया उन्होंने साफ साफ कि वे आ, कैसी थी? दुबली सी, मरियल सी और काली सी, काला रंग बताया है। ओके, यस बेटा। अगला प्रश्न है, इस लेख में लेखिका का कौन सा व्यक्तित्व सामने आया है? गुस्सैल, गुस्सा करने वाला, उद्दंड, किसी की बात ना सुनने वाला, शर्मीला, बिल्कुल शाय नेचर, किसी से कोई बात नहीं करनी, या फिर स्वतंत्रता सेनानी की भांति बिल्कुल अपने आप को, अपने वजूद को हमेशा सामने रखना, एक कुशल नेतृत्वकर्ता की तरह आगे रहना। ठीक है, देखते हैं। स्वतंत्रता सेनानी लगा आपको? आइए चेक करते हैं, और आपको बिल्कुल सही लगा। अगला, भग्नावशेष का क्या अर्थ होता है? भग्नावशेष, घमंडी, कष्टग्रस्त, खंडहर, दबदबा। बताइए, आपने नाइन्थ क्लास में एक चैप्टर पढ़ा होगा तो आप जरूर इस शब्द का तुरंत अर्थ बता देंगे। आ, नाना साहब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया गया था, उसमें ये शब्द आया था। यस, बताइए, क्या घमंडी हो सकता है इसका? कष्टग्रस्त? नो। खंडहर? थोड़ा थोड़ा लग रहा है। यो दबदबा? नो। Let me check.
यस, अवशेष मतलब खंडहर बचा है, मतलब एकदम खंडहर, ठीक है, तो खंडहर इसका सही जवाब है। आगे चलते हैं। लेखिका के पिता शक्की स्वभाव के क्यों थे? शक्की, शक्की समझते हैं? शक करने वाले, डाउट एकदम कि ऐसा क्यों, तो ऐसा क्यों, तो ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, मतलब क्यों ऐसा नहीं करना चाहिए, ये गलत है, लाइक बहुत सारी बातें। गरीबी के कारण, चिंता के कारण, अपनों के विश्वासघात के कारण, या इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल स्पष्ट रूप से मेंशन किया गया था चैप्टर में, और जब हम पाठ का सार पढ़ रहे थे और पाठ पढ़ रहे थे तब साफ साफ वहां लिखा था कि वे शक्की स्वभाव के क्यों हो गए थे। हम्म, गा, ओके, बहुत सही, वेरी गुड। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। लेखिका के पति किस पत्रकार के संपादक थे? राजेंद्र कुमार जी की बात हो रही है, लेखिका के पति। हंस, गंगा, आलोचना या सारिका? कौन सा आ, सम, मतलब किस पत्रिका के पत्रकार के संपादक थे वे? हंस के थे, गंगा के थे, आलोचना के थे या सारिका के थे? क्या लग रहा है आपको? No idea, let me. Hans, याद रखिएगा, राजेंद्र प्रसाद जो थे क्या थे? हंस पत्रकार के संपादक रहे थे। ओके, ठीक है, समझ में आया बेटा? <clears throat> अगला प्रश्न, लेखिका के भाषण की किसने तारीफ की थी? डॉक्टर राजेश ने, डॉक्टर राजेंद्र ने, डॉक्टर अंबालाल ने, या इनमें से कोई नहीं? कंफ्यूजन? क्या डॉक्टर राजेश थे, क्या डॉक्टर राजेंद्र थे, या डॉक्टर अंबालाल थे, या इन तीनों में से कोई भी नहीं थे, कोई और ही थे? डॉक्टर अंबालाल, अरे वाह वाह वाह, पक्का चेक करते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत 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 बढ़िया, वेरी गुड। आगे चलते हैं। लेखिका ने किससे शादी की थी? जस्ट अभी हमारी चर्चा हुई है, राजेंद्र से, राजेश से, दीपेश से या दीपेंद्र से? राजेंद्र से, जो हंस पत्र, पत्रकार के संपादक थे। याद रखिएगा, लेखिका ने राजेंद्र से शादी की थी, जो संपादक थे। ओके, यस। त्याग पत्र किसने लिखा है? त्याग पत्र जैनेन्द्र जी, अज्ञेय जी, यशपाल जी या भगवती चरण वर्मा जी। देखिए, हम भगवती चरण वर्मा की अभी अभी रचना पढ़ चुके हैं, अज्ञेय जी की भी हम पढ़ चुके हैं, जैनेन्द्र हंस के थे, कहीं यशपाल की तो नहीं हो सकता है, ना भी हो या हो भी।
जैनेन्द्र जी की। यस, त्याग पत्र किसकी है? जैनेन्द्र जी की। ठीक है, आगे चलते हैं। शीला अग्रवाल किस विषय की प्राध्यापिका थी? अब तो मैं यूँ बैठ गई हूं, मतलब चुपचाप खड़ी हो गई हूं। आप बताइए, शीला अग्रवाल जो थी वो किस विषय की प्राध्यापिका थी? इतिहास, भूगोल, गणित या हिंदी? यस, हिंदी की प्राध्यापिका थी, जिन्होंने लेखिका को बहुत सारा पढ़ने के स्थान पर चयन करके पढ़ने पर फोकस किया। साथ ही साथ लेखिका के मन में स्वतंत्रता की जो चिंगारी है वो उन्हीं ने बीज बोया और साथ ही साथ परिणाम स्वरूप हमने देखा कि लेखिका ने कितने जोरदार तरीके से, उत्साहपूर्ण तरीके से समाज में जन जागृति फैलाई थी। ठीक है, तो हिंदी की प्राध्यापिका थी। ठीक है, चेक कर लीजिए, बहुत सही। सन 1946-47 के दिनों में देश का माहौल कैसा था? किस तरह का माहौल था? क्या देश को स्वतंत्र कराने का जोश उफान पर था? उफान पर, एकदम टॉप पर था। देश में युद्ध की स्थिति बनी हुई थी, स्वतंत्रता की तैयारी चल रही थी या संविधान तैयार किया जा रहा था? क्या चल रहा था उस समय? पहला पक्का? आइए चेक कर लेते हैं। और आपने एकदम सही जवाब दिया, बहुत सही, गुड लिसनर, वेरी गुड। लेखिका के पिता का व्यक्तित्व कैसा था? कैसी पर्सनालिटी थी उनकी? कोमल और संवेदनशील, क्रोधी, अहमवादी या इनमें से सभी? क्या कोमल और संवेदनशील थे लेखिका के पिता? नो। ओके। क्रोधी थे? यस। अहमवादी थे? थे या नहीं? थे भी नहीं भी? <laughs> इनमें से सभी? ये नहीं थे तो सभी। आ, ये चेक करते हैं, बिल्कुल आप इतना चिंता ना करें। देखिए अब मैं बता देती हूं आपको कि कहीं ना कहीं उनके मन में कोमलता थी, संवेदनशीलता थी, क्योंकि तभी तो वे अपनी बच्चियों को एक मतलब यदि हम यहाँ कहें कि देखिए पत्नी के साथ उनका व्यवहार अलग था, लेकिन बच्चों के प्रति जो कोमलता थी, आर्थिक स्थिति कमजोर होने के बाद भी ये ये कहाँ शो हुआ उनका ये वाला स्वभाव, जब उनकी आर्थिक स्थिति कमजोर हो गई थी और वे बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि इसका प्रभाव उनके बच्चों पर पड़े, क्योंकि बच्चों को वो हमेशा खुश देखना चाहते थे। तो यहाँ पर उनकी संवेदनशीलता और कोमलता साफ-साफ झलकती थी। ठीक है, आगे चलते हैं।
लेखिका के पिता किस कारण की वजह से इंदौर से अजमेर गए थे? सांस्कृतिक कारण, आर्थिक कारण, ऐतिहासिक कारण या कोई भी नहीं? इनमें से कौन सा कारण था बेटा जिसके कारण उनको कहां से कहां जाना पड़ा था? इंदौर से अजमेर। सांस्कृतिक, कल्चरल एक्टिविटीज, आर्थिक, इकोनॉमिकल या हिस्टोरिकल या इनमें से कोई नहीं। आर्थिक स्थिति, let me check. आपने तो सही बताया है, क्योंकि उनकी स्थिति बड़ी कमजोर हो गई थी, है ना। मन्नू भंडारी का जन्म किस राज्य में हुआ था? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान या बिहार? कहां जन्म हुआ था लेखिका का? मध्य प्रदेश में। आइए चेक करते हैं। यस, बहुत सही। लेखिका की बड़ी बहन का क्या नाम था? सुशीला, पुष्पा, सुमन या मीराबाई? सुशीला। शीला अग्रवाल उनकी शिक्षिका थी और सुशीला उनकी बहन थी, ठीक है। आइए देखते हैं, बहुत सही। आगे चलते हैं। लेखिका के किस व्यवहार से तंग आकर प्रिंसिपल ने लेखिका के पिता को बुलाया था? कौन सा व्यवहार था जिसके कारण कॉलेज की प्रिंसिपल तंग आ गई थी और उसने तुरंत से एक बड़ा सा लेटर लिखकर पिताजी के नाम भेज दिया था? आंदोलनकारी, अशिष्ट या फिर एकदम नहीं उद्दंड टाइप रहते हैं या झगड़ालू? क्या? आंदोलनकारी, क्योंकि कॉलेज में ऐसा लगता था कि बस यही आंदोलन शुरू हो गए हैं। आइए चेक कर लेते हैं एक बार। यस, बहुत सही, क्योंकि उनका जो स्वभाव था वो आंदोलनकारी था और उनके आंदोलनकारी स्वभाव से परेशान हो गई थी वहां की प्रिंसिपल और परेशान होकर पिताजी को एक लिख दिया था लंबा सा लेटर और उनको बुला लिया था कॉलेज। जब कॉलेज पिताजी आए थे और उनको आए तो थे क्रोधी स्वभाव में, लेकिन जैसे ही प्रिंसिपल ने उनकी बातें शिकायतें शुरू की कि आपकी बेटी तो ऐसा करती है, कॉलेज खाली कर देती है, उसकी आवाज पर सारा कॉलेज चला जाता है, वो आंदोलनकारी बन गई है, वो अधिक नेतृत्व करने लगी है, तो इससे उनका जो क्रोध था वो किस तरह से परिवर्तित हो गया था? गर्व में। ठीक है, तो अभी अभी आपने देखा इस Video में आपने क्या देखा बेटा? ek kahani yah bhi कि एमसीक्यूज अर्थात बहुविकल्पीय प्रश्न। इससे जो Previous Video आपने देखा होगा, है ना, उसमें हमने क्या देखा था? प्रश्न अभ्यास। सबसे पहला जो चैप्टर का सार था, कहानी पढ़ी थी और हमने ये भी जाना था कि मन्नू भंडारी जी का घर का माहौल कैसा था, किस तरह से वे कॉलेज में आया जाया करती थी। समझ में आया? आशा करती हूं कि आपको ये चैप्टर साथ ही साथ प्रश्न अभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्न पूरी तरह से अच्छी तरह से मस्तिष्क में बस गए होंगे और अब आपसे इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कुछ भी प्रश्न करेगा तो आप तुरंत आकर उत्तर देंगे। देंगे ना बेटा?
Yes, I trust on you. मुझे विश्वास है आप सुन रहे हैं। यदि आप ध्यान से सुन रहे हैं तो ये चैप्टर आपको हमेशा याद रहेगा, ये नहीं कि सिर्फ कुछ समय के लिए आया है और चला जाए, ठीक है। हाँ, अब मैं बता देती हूं कि आपको किसी भी विषय से संबंधित, किसी भी चैप्टर से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो आप किस तरह से Magnet Brains पर जा सकते हैं और अपने समय की बचत करते हुए उस पर डायरेक्ट एंट्री पा सकते हैं। क्या करना है? Just type Magnet Brains. Yes, Google पर जाइए या क्रोम पर जाइए, Magnet Brains टाइप करते ही आपके सामने Magnet Brains आ जाएगा। और साथ ही साथ CBSE English medium, CBSE Hindi medium, NTSE या ओलंपियाड, किससे रिलेटेड आपको जानकारी चाहिए उस पर आपको क्लिक करना होगा। मान लीजिए आप हिंदी मीडियम में जाना चाहते हैं, आप हिंदी मीडियम संबंधित सीबीएसई में आ, जो भी विषय है उनको आप पढ़ना चाहते हैं हिंदी मीडियम में, तो आपको क्या करना होगा, just click on CBSE Hindi medium. जैसे ही आप सीबीएसई हिंदी मीडियम पर क्लिक करेंगे आपके सामने आपके चहीते स्टार्स टीचर्स आ जाएंगे जो कि आपको हिंदी मीडियम में आपके सभी विषयों को पढ़ाते हैं और उनके बेस्ट वीडियोस यहां पर अपलोडेड हैं। यहां पर जो भौतिक विज्ञान अर्थात बायोलॉजी जिसको कहते हैं, रसायन विज्ञान, केमिस्ट्री, गणित या मैथ्स, इंग्लिश, हिंदी और सोशल साइंस। आपको हिंदी पढ़ना है ना, आइए हिंदी पर चलते हैं। तो हिंदी से रिलेटेड जैसे ही आप हिंदी पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने कुछ स्क्रीन पर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? जिसमें संपूर्ण जानकारी दी जाएगी कि यदि आप हिंदी वाला पेज या हिंदी वाले मतलब हिंदी का वीडियो पर क्लिक करते हैं तो वहां पर क्या क्या आप देख सकते हैं, संपूर्ण विषय की जानकारी। हिंदी से आप क्या क्या पाएंगे इस वीडियो में, या हिंदी में आप क्या क्या पढ़ पढ़ सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से या हिंदी मीडियम चैनल के माध्यम से। तो सबसे पहले आप कक्षा दसवीं के हैं, है ना, तो आपको पाठ्यक्रम जानना होगा, आपको सिलेबस जानना होगा। तो जब आप सिलेबस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाएगी ये स्क्रीन। स्क्रीन पर आते ही आपको आपकी मैडम के साथ आपकी पुस्तकें नजर आ जाएंगी और पुस्तक नजर आते ही आपके चेहरे खिल उठेंगे। वाह, मेरा कोर्स ए, मेरी क्षितिज और कृतिका भी है। जो कोर्स भी पढ़ते हैं वो कहेंगे वाह वाह, मेरी स्पर्श और संचयन भी है। हाँ हाँ बेटा, आप ही के है। तो ये सिर्फ और सिर्फ किताब की फोटो ही नहीं, आपको बहुत अच्छे से वीडियो यहां पर डिटेल्ड बनाया गया है जो आप ध्यान से यदि एक बार देख लेंगे तो आप बार बार देखेंगे और साथ ही साथ क्या कहेंगे, अपने मित्रों को शेयर जरूर करेंगे कि एक बार आप ये वीडियो देख लो, फिर हम बिल्कुल चुटकियों में बता देंगे कि कौन से चैप्टर में क्या है। यस बेटा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। हाँ, यदि बार बार देखना है तो देखते रहिएगा, लेकिन एक बार तो ध्यानपूर्वक देखिएगा, दूसरी बार और अच्छे से देखिएगा, तीसरी बार में तो आप भी प्रेजेंटेशन तैयार करने लगेंगे कि पहला चैप्टर है उद्धव तुम हो अति बड़ा भागी, रिटर्न बाय सूरदास जी। दूसरा चैप्टर है राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, रिटर्न बाय गोस्वामी तुलसीदास, ठीक है। तीसरा है पायनपुर मंजे बसे, रिटर्न बाय कवि देव। इस तरह से ये सब जो मैं कह रही हूं ना वो आप भी कहने लगेंगे।
लेकिन उसके लिए क्या करना होगा, उसको जानने के लिए आपको क्या करना होगा, वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना होगा। ओके, तो इस तरह से हम विषय की संपूर्ण जानकारी पाठ्यक्रम से ले सकते हैं। और मैग्नेट ब्रेन्स पर हमेशा बने रहिए, कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा, कभी भी कोई भी आपसे कुछ डिमांड नहीं की जाएगी, कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं है। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा, मस्तिष्क में बसा लीजिए कि जो हम कहते हैं वो हम करते हैं। यस, मैग्नेट ब्रेन्स लेकर आया है आपके लिए स्कूल की शिक्षा छठवीं से बारहवीं तक एकदम मुफ्त, six to twelfth education free, hundred percent free बेटा, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं, कोई चार्ज नहीं, कुछ भी आपसे कभी भी नहीं लिया जाएगा। लाइफ लॉन्ग आप मैग्नेट ब्रेन्स पर फ्री में वीडियोस देख पाएंगे। यस, तो इसके लिए सिर्फ और सिर्फ करना क्या है मेरे बच्चों, आपको लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है। यस, करेंगे ना? यस, मुझे पता है मेरे बच्चे बहुत अच्छे हैं और जो मैं कहती हूं वो करते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं Next Video में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।